Hello my dear passionate NEET aspirants, welcome back to Magnet Brains IIT JEE NEET. मैं हूं डॉक्टर रितिका भारद्वाज, आपकी बायोलॉजी मेंटर, और आज के इस सेशन में हम बात करने वाले हैं ब्रांड न्यू टॉपिक की, जो है Structural Organisation In Animals. Animals जो होते हैं उनका स्ट्रक्चर कैसा बना होता है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है from the NEET exam point of view. वहां पर कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो यहां से टिपिकली तीन चीजों को लेकर ज्यादा पूछे जाते हैं, या तो अर्थवर्म को लेकर, या फ्रॉग को लेकर, या फिर कॉकरोच को लेकर। तो वो भी हम आज के सेशन में पढ़ेंगे और उसके बाद सॉल्व करेंगे most expected and most important questions और as well as previous year question, वो भी इसी सेशन में चैप्टर कंप्लीट करने के बाद। तो आइए क्विक समरी में हम इस चैप्टर को पढ़ते हैं, जो चीजें इंपॉर्टेंट हैं उनकी बात करते हैं और सेशन को स्टार्ट करते हैं। सो, एनिमल टिश्यूज जो होते हैं उसमें हमें तीन चार बेसिक टाइप के टिश्यूज पढ़ने होते हैं। पहला है एपिडर्मल, यानी कि एपिथेलियल टिश्यू जो होता है, एपिडर्मिस जहां, जहां पर रहती है, तो epithelial tissue, nervous tissue, connective tissue, muscular tissue, और ये जो सारे के सारे टिश्यूज हैं इनने मिलकर के हमारी बॉडी बनाई है। अब टिश्यू बनता कैसे है? टिश्यू बनता है सेल्स के ग्रुप से। कौन से सेल का ग्रुप? जिसका ओरिजिन सेम हो और जिसका फंक्शन सेम हो। हो सकता है साइज में थोड़े अलग हो, लेकिन उनका फंक्शन और ओरिजिन अगर सेम है तो वो मिलकर टिश्यू बना लेते हैं। सबसे पहले tissue in animal are classified as epithelial tissue पढ़ना है, कनेक्टिव टिश्यू पढ़ना है, मस्कुलर टिश्यू पढ़ना है, नर्वस टिश्यू पढ़ना है, नर्व टिश्यू। फर्स्ट थिंग हम फर्स्ट से चालू करेंगे epithelial tissue. What do you understand by epithelium? Epithelium होती है हमारी बॉडी की जो कवरिंग बना सके, ठीक। तो एपिथेलियम किस चीज की बनी होती है? हमने तीन जर्म लेयर्स पढ़ी थी, वो जर्म लेयर थी ectoderm, ectoderm, mesoderm and endoderm. ये तीनों लेयर क्या कहलाती हैं? ये तीनों हमारी कहलाती हैं जर्म लेयर, और इन तीनों जर्म लेयर को मिलाकर बनता है क्या हमारा जो जर्म लेयर है, इन तीनों को मिलाकर हमारी बॉडी आगे बनना चालू होती है। तो उसमें से जो सबसे पहली लेयर होती है that is ectoderm, वो हमारी एपिथेलियल टिश्यू को फॉर्म करती है। और these are the ectodermal in origin. Ectodermal in origin यानी कि उस समय की बात है जब जाइगोट बन चुका था, फर्टिलाइजेशन हो चुका था और फिर बॉडी बनना स्टार्ट हो गई थी, तो उस समय एक्टोडर्म से हमारी फर्स्ट थिंग बनेगी that is epithelium. Origin इसका एक्टोडर्म है, कवर करता है, कवर, कवर बनाता है, देखो कवरिंग बनाता है outer surface of all body organs, सारे बॉडी ऑर्गन्स की, and lines the cavities of, lines the cavities of hollow organs of body, और लाइनिंग भी बनाता है। सपोजिंगली ये पेन है, ठीक, तो पेन के बाहर क्या है, इसका कवर।
अंदर से मैं इसको देखूंगी, हॉलो स्ट्रक्चर जो मुझे दिखेगा उस पर अगर मैं कोई पेंट कर दूं, मान लो येलो कलर का पेंट कर दूं, तो वो उसकी क्या है, लाइनिंग, और बाहर अगर मैं रेड कर दूं तो वो क्या है, उसकी कवरिंग। तो ये दोनों चीजें हमारी बॉडी में भी प्रेजेंट है, बाहर कवरिंग प्रेजेंट है, अंदर लाइनिंग भी तो प्रेजेंट है। तो वो लाइनिंग किस चीज की बनी है, वो बनी है एक्टोडर्मल जर्म लेयर की। एक्टोडर्मल जर्म लेयर क्या है, ये जर्म लेयर्स क्या है, अलग-अलग टाइप के सेल्स प्रेजेंट है, एक्टोडर्म में अलग, मेसोडर्म में अलग, एंडोडर्म में अलग। तो एक्टोडर्मल ओरिजिन की हमारी एपिथेलियल टिश्यू होती है। You can write this if you want. Okay, now the next animal, अगर हम एपिथेलियल टिश्यू की बात करें तो सेल्स कॉम्पैक्टली अरेंज्ड होते हैं। कॉम्पैक्टली अरेंज्ड होने का मतलब है, अब आप खुद सोचो, अगर सेल दूर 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 अरेंज होते तो ये हमारी कवरिंग कैसे बनाते, बीच में कोई रास्ता खुला रह जाता, वहां से कोई भी इंफेक्शन अंदर जा सकता था। इसीलिए ये कैसे होते हैं, इसीलिए ये होते हैं एक दूसरे से कॉम्पैक्टली अरेंज्ड, इस तरीके से कॉम्पैक्ट अरेंजमेंट ऑफ सेल्स, ठीक, क्लोजली अरेंज्ड होते हैं। And held together by intercellular junctional complexes. और आपस में सेल के बीच में अगर मैं इन दोनों सेल्स को देखने की कोशिश करूं और मैं इसे ऐसे जूम करूं तो मुझे पता है क्या मिलेगा, एक सेल ये था, एक सेल ये था, इन दोनों सेल्स के बीच में कोई कनेक्शन है और नीचे जो इनकी वो थी बेसमेंट मेम्ब्रेन, उससे भी एक कनेक्शन है। तो ये क्या है, ये हैं इसके जंक्शंस। आगे हम जंक्शंस भी पढ़ेंगे। जंक्शन ने क्या करके रखा है, holds the cell, hold cells together, एक साथ सेल को होल्ड करके रखता है, ठीक। And cells of lower most layer rest on basement membrane. और ये वाला जो स्ट्रक्चर है, ये वाला, मैं इसे थोड़ा डिफरेंट कलर से हाईलाइट कर देती हूँ तो आपको समझ में आ जाएगा। ये देखो, ये वाला जो है, ये जो मैंने पिंक से बनाया है, ये क्या है, this is the basement membrane, this is the basement membrane, ठीक है। ये बेसमेंट मेम्ब्रेन हो गई। तो बेसमेंट मेम्ब्रेन से सेल साथ साथ जुड़े हैं, सेल के बीच में जंक्शन प्रेजेंट है। बेस्ड ऑन देयर फंक्शन, अगर हम इनके फंक्शन की बात करें तो इनको दो टाइप में डिवाइड कर दिया गया है, एक कवरिंग वाला, दूसरा ग्लैंडुलर, ग्लैंडुलर एपिथेलिया। ग्लैंडुलर एपिथेलिया जो है वो हमेशा कुछ ना कुछ सेक्रीट करने का काम करेगा, यानी कि सेक्रीशन करेगा। सेक्रीशन करना यानी कोई चीज बाहर दे देना, ठीक है। इतना समझ में आ गया, clear? Okay, now the next, अगर हम कवरिंग एपिथेलियम की बात करें तो नाम से समझ में आ रहा है कि ये हमारी बॉडी की क्या बना रही है, कवरिंग बना रही है। So epithelial tissue is nearest to the environment. Environment से सबसे ज्यादा जो एक्सपोज्ड है वो हमारी कौन है, कवरिंग, ठीक। And hence plays important role in the all activities of animal. सारी लाइफ एक्टिविटीज में इंपॉर्टेंट है, चोट लगेगी, जल जाएगा, सब कुछ यहीं से होना है। This layer is exposed to the environment. इसके बाद यहां मेनली कंसर्न क्या होता है इनका, प्रोटेक्शन का। दूसरा कंसर्न होता है रेस्पिरेशन का। अब आप बोलोगे मैम हम में तो नहीं हो रहा, लेकिन बाकी ऑर्गेनिज्म में भी तो हो रहा है, वो भी तो एनिमल्स हैं। रेस्पिरेशन यानी गैशियस एक्सचेंज करा दे रहा है। सेक्रीशन मैंने बोला बहुत सारी चीजें सेक्रीट, जैसे स्वेट सेक्रीट हो रहा है, स्वेट आ जाता है तो वो भी सेक्रीशन है, फेस पे ऑयल आ जाता है वो भी सेक्रीशन है, सीबम, ठीक। उसके बाद असिमिलेशन, बहुत सी चीजें यहीं से एब्जॉर्ब हो जाती हैं, बहुत सारा लोशन घिसोगे एब्जॉर्ब हो जाता है ना, तो असिमिलेशन हो रहा है। And elimination of waste product, और वेस्ट प्रोडक्ट बहुत सारे ऑर्गेनिज्म अपनी एपिथेलियम को यूज करके वेस्ट प्रोडक्ट को बाहर बॉडी से निकाल दे रहे हैं। Upon number, based upon number and arrangement of layer along with shape of the cell, covering epithelium को हम अलग-अलग कैटेगरी में बांट सकते हैं। पहला होता है सिंपल, दूसरा होता है हमारा स्ट्रेटिफाइड एंड कंपाउंड। जो हमारी सिंपल एपिथेलियम होती है उसको हम यूनिलैमिलर भी बोलते हैं, और स्ट्रेटिफाइड को कंपाउंड या फिर मल्टी लैमिनार भी बोलते हैं, और उसके बाद ये स्पेशलाइज्ड भी हो सकती है। स्पेशलाइज्ड एक स्पेशल तरीके की। फॉर एग्जाम्पल अगर हम, अच्छा वो मैं एग्जाम्पल आपको बाद में दूंगी, पहले इस चीज को समझो कि सिंपल और स्ट्रेटिफाइड क्या होता है। सिंपल होता है भाई एक लेयर की सेल है, एक लेयर की सेल है तो ये कौन सी हो गई, सिंपल एपिथेलियम, ठीक है। और इसको मैं लिख देती हूँ सिंपल एपिथेलियम, सिंपल एपिथेलियम, ठीक। और स्ट्रेटिफाइड होगी तो क्या होगा, स्ट्रेटिफाइड में न्यूक्लियस हमेशा बेस में बनाएंगे। न्यूक्लियस हमेशा कहां प्रेजेंट होता है, बेस में। कभी क्वेश्चन पूछ लिया तो न्यूक्लियस हमेशा बेस में प्रेजेंट होता है। अब आप यहां पर देख रहे हो मैंने अलग-अलग शेप के सेल्स बनाए, नीचे वाले टॉल हैं और ये वाले कैसे हैं, क्यूब जैसे, ठीक। ऊपर वाली लेयर जो है वो फ्लैट सेल्स की बनाई है। ऐसी सेल्स की लेयर जहां पर अलग-अलग टाइप के सेल्स दिख रहे हो, एक दो तीन लेयर्स में प्रेजेंट हो, उसको कहते हैं स्ट्रेटिफाइड।
स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम। ठीक, ये एपिथेलियम के बारे में हमें पढ़ना है। काम हमने देख लिया, एसिमिलेशन कर सकता है, सेक्रीशन कर सकता है, रेस्पिरेशन कर सकता है, एक्सक्रीशन कर सकता है, प्रोटेक्शन का काम करेगा। All these are the works of the covering epithelium. Clear? Done? Okay. Now the next, glandular epithelium फिर क्या काम करती है? ग्लैंडुलर एपिथेलियम बहुत ही स्पेशल होती है, यानी कि स्पेशलाइज्ड होती है। It is specialised epithelium जो क्या काम करेगी, मैंने बोला था ग्लैंड ग्लैंडुलर एपिथेलियम सेक्रीशन का काम करेगी, तो it function of secretion hormone, sweat, mucus, enzyme and other product. कुछ ना कुछ सेक्रीट कर रही है, बता चुकी हूं मैं ये। दे मे बी या तो यूनिसेल्यूलर हो सकती है एक सेल की लेयर, या मल्टी सेल्यूलर हो सकती है डबल सेल की, मतलब ज्यादा सेल की लेयर। यूनिसेल्यूलर का अब एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है, लिखो goblet cells of alimentary canal and salivary glands. How many types of salivary glands are present? Three types of salivary glands are present. Parotid gland, submandibular gland, sublingual gland. ठीक है, ये मैंने रिवाइज करा दिया। Based on the mode of pouring, ये कैसे अपना सेक्रीशन दे रही है उसके बेसिस पर ये एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन होती है। एक्सो का मतलब होता है बाहर, एंडो का मतलब होता है अंदर। तो एक्सोक्राइन का जो सेक्रीशन होता है वो डक्ट्स या ट्यूब्स के थ्रू होता है, और एंडोक्राइन जो है वो डायरेक्टली सेक्रीशन दे देगी। ठीक है, डन। नेक्स्ट, अब हम बात करते हैं सेल जंक्शन। यहां पर आपको सेल जंक्शंस दिख रहे हैं, डायग्राम से समझ लो बस, और कुछ नहीं करना है, डायग्राम से समझो। दो आपस में सेल जहां से जुड़े हुए हैं उसको हमने क्या बोला, टाइट जंक्शन। ठीक, अडहेरेंट जंक्शन क्या करेगा, मतलब सेल को किसी भी सिचुएशन में स्ट्रेच हुआ, कुछ भी हुआ, तो ये सेल को डिटैच नहीं होने देगा, एडहेरेंट जंक्शन। डेस्मोसोम्स और हेमीडेस्मोसोम्स होते हैं, ये हेमीडेस्मोसोम्स जो होते हैं ये बेसमेंट मेम्ब्रेन से जोड़ के रखते हैं सेल को। ठीक, उसके बाद गैप जंक्शन में क्या होता है कि जो थोड़े दूर दूर सेल होते हैं ना उनको जोड़ के रखता है एक जंक्शन बनाकर, that is gap junction. Structure that provide structural and function link between the adjacent epithelial cell. दो एपिथेलियल सेल को आसपास के जो हैं उनके बीच में जो जंक्शन बना रहा है उसे हम सेल जंक्शन कहते हैं। अब ये सेल जंक्शन के टाइप देखो, पहला आता है टाइट जंक्शन। पहला आता है क्या, टाइट जंक्शन। टाइट जंक्शन में checks the flow of material between cell. Tight junction की इंपॉर्टेंट बात क्या है, मटेरियल का फ्लो जो है वो देखता है, फ्लो करवा देगा। ठीक, इसके बाद गैप जंक्शन जो होता है वो कैसा होता है, वो कम्युनिकेशन करता है। गैप है ना, तो ये इसको कम्युनिकेट करना पड़ेगा, कहीं पर भी लाइफ में गैप आ जाए तो हमें कम्युनिकेट करके उसे सॉल्व करना पड़ता है। ऐसे ही गैप जंक्शन में कम्युनिकेशन हो जाता है सेल्स के बीच में और साइटोप्लाज्म कनेक्टेड रहता है।
साइटोप्लाज्म जुड़ा हुआ है तभी तो कनेक्शन बन रहा है, और कनेक्शन बनेगा तभी तो एक्सचेंज ऑफ मटेरियल होगा। एक्सचेंज ऑफ मटेरियल कौन से वाले करने हैं? जो मॉलिक्यूल्स हैं, जो आयंस हैं, smaller smaller molecules, bigger molecules, जो भी वहां से एक्सचेंज हो सकेगा तो वो करने के काम आता है। And small molecules and sometimes big molecule, देखो स्मॉल मॉलिक्यूल्स और बिग मॉलिक्यूल्स को एक्सचेंज करने के काम आता है, ठीक है। उसके बाद एडहेरिंग जंक्शन जो होता है वो क्या करता है, टाइट, एडहेयर का मतलब क्या होता है, चिपक जाना, तो ये सीमेंटिंग फंक्शन परफॉर्म करता है। कौन सा फंक्शन? सीमेंटिंग। हमने तीन जंक्शंस पढ़े, कौन कौन से जंक्शन पढ़े? Tight junction, gap junction, adhering junction. Hemidesmosomes जो होते हैं वो बेसमेंट मेम्ब्रेन से सेल को अटैच करके रखते हैं। ये सारी बातें हमारे जंक्शंस की हो गई, लिख लिया? ओके। अब हम बात करेंगे कनेक्टिव टिश्यू की। कनेक्टिव टिश्यू क्या होता है? कनेक्शन बनाने वाला टिश्यू, कनेक्शन बनाने वाला टिश्यू। और दूसरी बात क्या है कि ये कहां से बनता है? ये मीजोडर्मल होता है, mesodermal in origin, mesodermal in origin, mesoderm का बना होता है, मीजोडर्म का, ठीक। और बॉडी में सबसे ज्यादा अमाउंट में जो प्रेजेंट है वो यही है, अबंडेंट प्रेजेंट है, abundantly. One minute, one minute, हाँ, बॉडी में अबंडेंटली प्रेजेंट है, अबंडेंटली प्रेजेंट, बहुत सारा प्रेजेंट है। ब्लड कितना सारा प्रेजेंट है, पूरी बॉडी में ब्लड ही ब्लड तो प्रेजेंट है। These are the most abundant widely distributed tissue of the body. Mesodermal origin के हैं, मीजोडर्म जर्म लेयर के बने हुए हैं, एक साथ दूसरे दूसरे टिश्यूज को बाइंड करके रखते हैं, यानी कि कनेक्शन बनाकर रखते हैं ऑर्गन से ऑर्गन का, and parts of the body, and it is involved in packaging and packaging around different organ. दूसरे दूसरे ऑर्गन्स में पैकेजिंग करके रखी है, जोड़ के रखा है, कनेक्शन बना के रखा है, दैट इज कनेक्टिव टिश्यू। लिख लीजिए। Okay, so the next is Hertwig. Hertwig जो थे उन्होंने ये मीजनकाइमा जो है ये वर्ड दिया था फॉर मीजोडर्मल टिश्यू। उन्होंने कहा था मीजोडर्म से बने हुए सारे टिश्यू को हम क्या बोल सकते हैं, मीजनकाइमा बोल सकते हैं। Now this is important with NEET point of view question, scientist के नाम का। And present between ectoderm and endoderm. बाहर एक्टोडर्म होगी, बीच में मीजोडर्म होगी, अंदर एंडोडर्म होगी, तीन लेयर, ठीक है। आउटर जो है वो एक्टोडर्म, आउटर एक्टोडर्म, मिडिल में मीजोडर्म और अंदर की तरफ जो है वो है एंडोडर्म।
वो क्या है? एंडोडर्म। क्लियर? तो मीजोडर्म जो है वो एक्टोडर्म और एंडोडर्म के बीच की जो लेयर है वो है। कनेक्टिव टिश्यू में 30% बॉडी का मास होता है, यानी कि बॉडी का जो 30% हिस्सा है, मास है, वो किसका बना है? कनेक्टिव टिश्यू का बना है, जहां पर सेलुलर और एक्स्ट्रा सेलुलर कंपोनेंट्स दोनों हो सकते हैं। ठीक, अब ये कंपोनेंट्स इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं बॉडी के कौन कौन से प्रोसेसेस में? डिफेंस में, यानी कि दूसरे कोई अगर फॉरेन इन्फेक्शन आ गया उससे लड़ने में, फैट स्टोर करके रखते हैं, टिश्यू रिपेयर करते हैं। देखो body defence, tissue repair, fat storage, transport of material, support, insulation, ठंड ठंड जो नहीं लग रही है या गर्मी जो ज्यादा लग रही है वो इसी की वजह से लग रही है, तो everything is because of that layer, connective tissue की लेयर। ठीक, and there are three types of connective tissue जो हमें पढ़ने हैं, कौन कौन से? पहला है ब्लड। ब्लड जो है वो हमारी बॉडी में स्ट्रॉ कलर्ड फ्लूइड होता है एक्चुअली, लेकिन उसमें बहुत सारे सेल्स प्रेजेंट है, सबको पता है, आरबीसी प्रेजेंट है, डब्ल्यूबीसी प्रेजेंट है, प्लेटलेट प्रेजेंट है। अब ये इन्हीं के बेसिस पर इसके फंक्शन हो जाते हैं। आरबीसी क्या कर रहा है? आरबीसी में क्योंकि हीमोग्लोबिन प्रेजेंट है तो ये बना लेता है ऑक्सी हीमोग्लोबिन, ऑक्सी हीमोग्लोबिन बना लेता है, तो ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट करने का काम करता है। डब्ल्यूबीसी क्या करता है? इम्यूनिटी प्रोवाइड करता है, इम्यूनिटी प्रोवाइड करता है। प्लेटलेट क्या करता है? ब्लड क्लॉट कराता है, ब्लड क्लॉट करवाता है, ब्लड क्लॉटिंग कराता है। तो ये सारे इसके फंक्शंस हैं, जिसमें से प्लाज्मा 55% जो पानी जैसा जो स्ट्रॉ कलर फ्लूइड है वो कितना है? 55%। और ब्लड सेल्स कितने हैं? 45 फॉर्म्ड एलिमेंट्स हैं विच आर सस्पेंडेड, यानी कि 55% प्लाज्मा था। देखो, यानी मेरे पास अगर 55% प्लाज्मा था, ठीक है, ये मेरे पास कितना है? 55% है, ठीक, इसमें से 5500 बनाना है, जिसमें से 55% क्या है? प्लाज्मा। इसके अंदर रखा हुआ, इसके अंदर रखा हुआ बाकी का जो प्रोसेस है, यानी कि बाकी जो बच गया है वो क्या है? बाकी जो बच गया है 45%, वो क्या है? तो 45% है ब्लड सेल्स। 45% क्या है? ब्लड सेल्स। और 55% क्या है? प्लाज्मा, ब्लड प्लाज्मा। ठीक, तो इस तरीके से कॉम्पोजिशन याद रखना, ऐसे करके इमेजिन कर लोगे कॉम्पोजिशन याद रहेगा। ठीक है, अब हम प्लाज्मा की बात करें तो प्लाज्मा जो है एक्चुअली उसमें वाटर होता है 90 से 92% तक, इनऑर्गेनिक सॉल्ट्स प्रेजेंट होते हैं। तो कभी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कौन कौन से, सोडियम है, ठीक है, क्लोरीन है, मैग्नीशियम है, पोटेशियम है, ये सारे स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट है। इसके अलावा प्रोटीन्स प्रेजेंट है, तो कौन सा कौन सा प्रोटीन प्रेजेंट होता है? Albumin, globulin, fibrinogen and prothrombin.
प्रोथ्रोम्बिन बहुत इंपॉर्टेंट है, नाम याद रखने हैं, ठीक है। यहां से NEET का क्वेश्चन। इसके बाद न्यूट्रिएंट है, कुछ ऑर्गेनिक वेस्ट मटेरियल है, रेगुलेटरी सब्सटेंस, रेगुलेटरी सब्सटेंस मतलब जो बॉडी की सारी एक्टिविटीज चलवाने वाले हैं, यानी कि एंजाइम प्रेजेंट है और हार्मोन प्रेजेंट है, तो ये हार्मोन और एंजाइम हो गया, और कुछ गैसेस भी प्रेजेंट है, तो गैसेस आपको मालूम है कौन कौन सी प्रेजेंट रहेंगी, ठीक है। नेक्स्ट, अब हम लिम्फ की अगर बात करें तो लिम्फ कैसा होता है? एक कलरलेस फ्लूइड होता है। एक्चुअली में वो टिश्यू एक्सट्रैक्टेड फ्लूइड है, टिश्यू से निकला हुआ फ्लूइड है, जहां पर ज्यादातर डब्ल्यूबीसी और लिम्फोसाइट्स प्रेजेंट होते हैं। इनमें आरबीसी प्रेजेंट नहीं होता, इंपॉर्टेंट बात है ना, आरबीसी प्रेजेंट नहीं होता, आरबीसी नहीं है, लैक करता है आरबीसी, और ब्लड प्रोटीन भी नहीं है, एल्ब्यूमिन और वो प्रोथ्रोम्बिन जो कह रहे थे वो यहाँ नहीं है। और ये क्या करता है, मटेरियल लेकर जाता है टिश्यू से ब्लड स्ट्रीम में, टिश्यू फ्लूइड को कलेक्ट करके ले जाके कहाँ मिलाएगा कोई भाई, लिम्फ को अलग से पंप करने के लिए कोई थोड़ी है, पूरा टिश्यू फ्लूइड कहाँ पर जाकर मिल जाता है, at the end of the day blood में, सारी चीजें जाके ब्लड में मिल जाएंगी। लिम्फ कैपिलरीज अलग से प्रेजेंट होती हैं, इंटेस्टिनल विलाई में भी होती हैं, तो उनको हम बोलते हैं lacteal. Lymph capillaries, lymph capillaries, lymph capillaries are called lacteal. Lacteal बोलते हैं लिम्फ कैपिलरीज को, याद रखना, NEET के लिए इंपॉर्टेंट है, NEET के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Which are associated with absorption of digested food. जो डाइजेस्टेड फूड को, अब आप सोचो कि भाई <coughs> माइक्रोविलाई थी, माइक्रोविलाई कैसी होती है? ऐसी होती है। What is this? This is microvilli. Microvilli में से फूड अब्सॉर्ब हो जाता है, अब्सॉर्ब होने जाएगा तो पहले प्रेजेंट है ब्लड वेसल, तो यहां पर पहले ब्लड वेसल प्रेजेंट होगी इस तरीके से। ये क्या है? Blood vessels. ब्लड वेसल्स के साथ साथ ही कैपिलरीज भी प्रेजेंट है, लैक्टियल भी स्ट्रक्चर प्रेजेंट है यहीं पर, ठीक इस तरीके से। वन मिनट, ऐसे लैक्टियल भी प्रेजेंट है, तो दिस इज लैक्टियल, ठीक। तो ये यहां से एब्जॉर्प्शन का काम कर रहा है। माइक्रोविलाई कहां प्रेजेंट है? इंटेस्टाइन में प्रेजेंट है। इंटेस्टाइन में प्रेजेंट थी तो फूड अब्जॉर्ब होता था माइक्रोविलाई से, वहां से ये दोनों अब्जॉर्ब करते हैं। अब बात ये आ जाती है, हर स्टूडेंट को पता रहता है ब्लड वेसल प्रेजेंट है, उसमें जाएगा पूरा खाना अब्जॉर्ब होके, but lacteal is also present over there to absorb the food. Clear? ये हो गया हमारा लिम्फ को लेके। नेक्स्ट मस्कुलर टिश्यू की बात करेंगे। मस्कुलर टिश्यू क्या है भाई? हमारी मसल्स हैं। मस्कुलर टिश्यू क्या है? मसल्स हैं।
कौन से स्ट्रक्चर से बनी है? मीजोडर्मल स्ट्रक्चर, मीजोडर्मल ओरिजिन है, मीजोडर्म से बनी है, ठीक है। जब भी मसल्स की पढ़ाई होती है, मसल्स की पढ़ाई को क्या कहते हैं, ये NEET के लिए इंपॉर्टेंट है, इसको बोलते हैं मायोलॉजी। मायोलॉजी ये NEET के लिए इंपॉर्टेंट है पॉइंट, मायोलॉजी वाला, ठीक है। इतना समझ आया? Now muscular tissue mesodermal origin के होते हैं। एक सीलियरी जो है बॉडी का सीलियरी पार्ट जो है आइस में, उसको छोड़ दो, बाकी सारा मसल का बना हुआ है, which are ectodermal in origin. बाकी पूरी मसल मीजोडर्म की बनी है, एक्सेप्शन है ये, बहुत इंपॉर्टेंट। ये क्या है? एक्सेप्शन है। Ciliary body, one minute, ciliary body of eyes which are ectodermal in origin, ये एक्टोडर्मल है ओरिजिन में, ये याद रखना है, ठीक है, NEET, ठीक। अब जब हम इस स्टडी करते हैं, जब हम स्टडी करते हैं, मैंने बता दिया मायोलॉजी कहलाता है। ज्यादातर इसमें टोटल बॉडी वेट होता है, बॉडी वेट ज्यादातर मसल का बना हुआ है, हाँ बिल्कुल बना है, 40 से 50% वेट जो है वो मसल का बना है, ठीक। तो अब अब आपसे देखो दो क्वेश्चन के दो ऑप्शंस आपको मिल गए, ब्लड में कौन सा कितना प्रेजेंट था और बॉडी जो है वो ब्लड का कितना कितना हिस्सा ब्लड का बॉडी में प्रेजेंट है, तो 30% था, और मसल का प्रेजेंट है 40 से 50%, ठीक। मसल सेल्स आर ऑलवेज कैसे होते हैं, हमेशा इलोंगेटेड सेल्स होते हैं। ये यहाँ पर मसल के सेल्स दिख रहे हैं, दीज आर इलोंगेटेड सेल्स, लंबे लंबे सेल्स हैं। देखो ये पूरा एक सेल है, ये ये पूरा एक सेल है, इलोंगेटेड सेल है। इसके बाद ये पूरा एक सेल है, इलोंगेटेड सेल है, और इसमें ये पूरा एक सेल है, तो इलोंगेशन बनी हुई है, लंबा सेल है, इलोंगेटेड है, स्लेंडर है, स्पिंडल शेप का फाइबर हो सकता है। स्पिंडल शेप का मतलब ऐसा हो सकता है, बीच में यहां पर, अरे why do I turn it like that, हाँ मसल सेल स्पिंडल शेप का, ठीक। These are of three types, striated, non striated and cardiac. Heart के अलग है, स्ट्राइटेड अलग है, नॉन स्ट्राइटेड मसल सेल्स अलग है, ठीक है। तो हमें बस ये तीन के याद रखने हैं नाम। उसके बाद नर्वस टिश्यू, नर्वस टिश्यू जो होता है वो बहुत ज्यादा स्पेशलाइज्ड होता है भाई, स्पेशलाइज्ड कैसा होता है? स्पेशलाइज्ड। काम क्या करता है? स्टिम्युलस को, स्टिम्युलस को रिसीव करता है और फिर उसे रिस्पॉन्ड करता है।
स्टिमुलस को ले भी लेगा, उसके, उसको जवाब भी देगा, ठीक है। उसके बाद क्या करता है, इंपल्स कैरी करवाता है, इंपल्स कैरी करवाता है और उसके थ्रू बॉडी के बाकी सारे फंक्शंस परफॉर्म करता है। ये तीन चीजें करता है। स्पेशलाइज्ड, हाईली स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर है। बॉडी का सारा का सारा कोऑर्डिनेशन इस नर्वस टिश्यू की वजह से है, पूरा का पूरा कोऑर्डिनेशन, पूरा कोऑर्डिनेशन इसी की वजह से है, ठीक है। And these are the specialised tissue, no intercellular spaces, आपस में सेल, इंटरसेल्यूलर स्पेसेस बिल्कुल नहीं होती हैं। मेन फंक्शन होता है receiving stimuli, conducting impulse, control and coordination करके रखता है बॉडी फंक्शंस में। Tissues are devoid of power of division and regeneration from nervous tissue of the animal. इनके पास डिवीजन की पावर होती नहीं है, no power of division is present, ठीक। इसके बाद नेक्स्ट क्या है, कंपोज्ड ऑफ फॉलोइंग एलिमेंट्स। क्या क्या प्रेजेंट होता है, तो पहले इनके पास होता है, पहले नंबर पे ध्यान से सुनना, पहले नंबर पे इनके पास प्रेजेंट होता है एपेंडाइमल सेल, एपेंडाइमल सेल, ठीक है। एपेंडाइमल सेल क्या करता है, एपेंडाइमल सेल क्या करता है, लाइनिंग बनाता है। It forms the lining, it forms the lining. किस चीज की लाइन बनाएगा, किस चीज की लाइनिंग बना देगा भाई, नर्वस टिश्यू है ना, ब्रेन की बनाएगा, स्पाइनल कॉर्ड की बनाएगा। Lining of brain and spinal cord, ठीक। देखो एपेंडाइमल सेल्स जो होते हैं lines the cavity of brain and spinal cord, lining बनाएंगे, ठीक। दूसरा इंपॉर्टेंट सेल कौन सा है, न्यूरॉन। कौन सा है, न्यूरॉन। न्यूरॉन का काम क्या होता है, इंपल्स को कैरी करता है। बेसिकली ये पूरा का पूरा काम इंपल्स को लेकर करता है, ठीक। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं तो हमारे पास एक और टाइप का सेल है जिसको हम कहते हैं neurosecretory cell. Neurosecretory cell, neurosecretory cells जो होते हैं इनका भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, ये हार्मोन्स रिलीज करते हैं। न्यूरो यानी कि नर्व वाले, सेक्रेटरी यानी कि कुछ सेक्रीशन देने वाले। तो जब भी न्यूरो सेक्रेटरी सेल्स एक्शन में आएंगे नर्वस टिश्यू को लेकर के, तो वहां पर वो क्या काम कर रहे होंगे, सेक्रीट करने का, ठीक। तो सेक्रीट क्या करेंगे वो, न्यूरो हार्मोन्स। ये याद रखना है, मैं दूसरे कलर से लिख देती हूँ, आप भी इसको दूसरे कलर से ही लिखिएगा। ये क्या करता है, न्यूरो हार्मोन्स को सेक्रीट करता है, न्यूरो हार्मोन्स को सेक्रीट करता है। अभी कहानी खत्म नहीं हुई, एक और सेल प्रेजेंट है, उस सेल को कहते हैं न्यूरोग्लियल सेल। क्या कहते हैं? Neuroglial cell. न्यूरोग्लियल सेल्स जो होते हैं वो सपोर्टिंग स्ट्रक्चर्स होते हैं, सपोर्टिंग सेल्स होते हैं, सपोर्टिंग सेल्स। भाई न्यूरॉन जो काम करेगा उसकी मदद करने के लिए कौन प्रेजेंट है? हमारे न्यूरोग्लियल सेल्स। ठीक, बस यही चार टाइप के सेल्स के बारे में आपको याद रखना है। किसी में से भी क्वेश्चन NEET के लिए पूछा जा सकता है। Write it down, written, okay. Now the next, next is neuroglial cell को थोड़ा डिस्कस करते हैं। वो तीन टाइप के न्यूरोग्लियल सेल्स होते हैं। पहला कहलाता है एस्ट्रोसाइट्स और मैक्रोग्लिया। बहुत सारे मैक्रोग्लिया, बहुत सारे एस्ट्रोसाइट्स प्रेजेंट है, क्या कर रहे हैं? सपोर्ट। अभी बता चुकी हूं कि न्यूरोग्लियल सेल सपोर्ट का काम करते हैं। एंड यहां पर ओलिगोडेंड्रोसाइट्स प्रेजेंट है और माइक्रोग्लिया जिसको बोलते हैं ओलिगोसेक्रा, ओलिगोडेंड्रोसाइट्स एंड माइक्रोग्लिया, छोटे वाले माइक्रोग्लिया जो क्या करते हैं, मैक्रोफेज की तरह काम करते हैं, स्कैवेंजर ऑफ नर्वस सिस्टम, जो भी वहां पर जो भी एक्स्ट्रा चीज होगी उसको खा जाएगा। बेसिकली ये बहुत इंपॉर्टेंट सेल है माइक्रोग्लिया सेल। NEET के लिए ये पूरा पैराग्राफ बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये पूरा NEET के लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक, इसके बाद बात आती है कि ये जो स्ट्रक्चर होते हैं न्यूरॉन के, उनके पास क्या-क्या प्रेजेंट है। भाई शुरू से पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है, याद आ गया। ये क्या है? साइटोप्लाज्म सेल है ना, तो साइटोप्लाज्म तो हर जगह प्रेजेंट होगा। ठीक है, ये क्या है? Synaptic knob. यहां से क्या होगा? न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज होगा। क्या रिलीज होगा? न्यूरो, न्यूरो ट्रांसमीटर। न्यूरोट्रांसमीटर क्या होते हैं? Chemical substance. केमिकल सब्सटेंस क्या काम कर रहा है? एक सेल से दूसरे सेल में इंपल्स को लेकर जा रहा है। यहां पर क्या क्या प्रेजेंट है? यहां पर प्रेजेंट है, ये है डेंड्राइट्स, ये क्या है? साइटॉन। एक्चुअली साइटॉन जो है ये पूरा है साइटॉन। ये वाला स्ट्रक्चर क्या है? एक्सॉन, ठीक है। ये क्या है? नर्व एंडिंग, नर्व एंडिंग है। ये क्या है? सिनेप्टिक नॉब, इसको बोलते हैं सिनेप्टिक नॉब, ठीक। इसके बाद यहां पर क्या प्रेजेंट है? श्वान सेल्स, ठीक है, श्वान सेल्स प्रेजेंट है जो क्या करेंगे? प्रोटेक्शन का काम करेंगे। श्वान सेल्स के अलावा ये जो इनके बीच का ये जो नोड है इसको क्या बोलते हैं? नोड ऑफ रैनवियर, ठीक। आ, ये जो शीथ है ये शीथ बहुत इंपॉर्टेंट है। निसल्स ग्रैन्यूल प्रेजेंट होते हैं। निसल ग्रैन्यूल कहाँ होते हैं? यहां। These are Nissl granules, Nissl's granules, ठीक। ये वाले स्ट्रक्चर सबको पता है, बस देखो ध्यान से। कंसिस्टिंग ऑफ डेंड्राइट है, साइटॉन या फिर सेल बॉडी है, न्यूक्लियस है, एक्सॉन है, सिनेप्टिक बटन्स है, आखिरी में निसल्स ग्रैन्यूल्स प्रेजेंट है, न्यूरीलेमा प्रेजेंट है। ये जो है ना पूरा का पूरा इसके ऊपर जो स्ट्रक्चर चढ़ा हुआ है इसे ही न्यूरीलेमा बोला है। क्लियर? डन, ओके। अब नेक्स्ट ऑर्गन और ऑर्गन सिस्टम को थोड़ा समझते हैं। और हमने टिश्यूज तो देखे, ऑर्गन टिश्यूज जो होते हैं वो ऑर्गेनाइज कर जाते हैं। सबको पता है टिश्यू जो होता है वो ऑर्गेनाइज करेगा तो बना देगा ऑर्गन। कब बनाएगा? जब ये क्या करेगा? ऑर्गेनाइज हो जाएगा। टिश्यू ऑर्गेनाइज ऑर्गन, ठीक। इसके बाद which in turn associate to form organ system, और ऑर्गन आगे जाकर एसोसिएशन बनाकर क्या बनाएगा? ऑर्गन सिस्टम, ठीक। Such on such an organization is essential for efficient and better coordination million of cells constituting। अब ये जो टिश्यू बना है ये टिश्यू किसका बना है? सेल्स का बना है। कितने सेल्स होंगे? Millions of cells, millions of them, ठीक। बहुत सारे सेल्स मिल गए थे, टिश्यू बना लिया, ऑर्गन बना लिया, ऑर्गन सिस्टम बना लिया। जब ऑर्गन सिस्टम बन जाएगा तो ये ऑर्गन सिस्टम आगे जाके क्या बना देगा? पूरा का पूरा ऑर्गेनिज्म बना देगा। और जहां पर ऑर्गन सिस्टम प्रेजेंट हो गया तो वो ऑर्गेनिज्म कैसा ऑर्गेनिज्म हुआ? कॉम्प्लेक्स।
वो कैसा ऑर्गेनिज्म हुआ? कॉम्प्लेक्स। ठीक, कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म यानी बहुत सारी चीजें एक साथ प्रेजेंट है। क्लियर? अब कॉकरोच की बात करते हैं। कॉकरोच जो होता है वो कैसा होता है? ब्राउन कलर का है, नॉक्टर्नल, रात में जागने वाला है, रात में काम करता है, निकलता है, खाता है, पीता है, जो भी करना है रात में करता है। ओमनीवोर होता है, दोनों चीजें खा लेता है। हर्बी हर्बीवोर कैरेक्टर भी है, कार्निवोर कैरेक्टर भी है, हरा भरा भी खा लेगा, मच्छर मकड़ी पकड़ के भी खा लेगा। एंड कर्सोरियल इंसेक्ट होता है। Clear? They are found in places where there is warmth, जहां पर होगी डैम्पनेस होगी, प्लेंटी ऑफ ऑर्गेनिक फूड अगर अवेलेबल है तो वहां कॉकरोच भाई साहब आ जाएंगे। ठीक, मॉर्फोलॉजी यानी कि बाहर से बॉडी स्ट्रक्चर कैसा होता है? बॉडी डिवाइडेड होती है हेड, थोरैक्स और एब्डोमेन में। ये है हेड, ये थोरैक्स और ये एब्डोमिनल पोर्शन। ठीक, इसके बाद इनके पास एक्सोस्केलेटन होता है। इंपॉर्टेंट, एक्सोस्केलेटन कैसा होता है? हार्ड प्लेट्स का बना हुआ है एक्सोस्केलेटन, बाहर का स्ट्रक्चर। देखो हर ऑर्गेनिज्म की बॉडी में एक, एक स्केलेटल स्ट्रक्चर जरूर प्रेजेंट होगा, या तो अंदर प्रेजेंट होगा या बाहर प्रेजेंट होगा अगर बॉडी के अंदर प्रेजेंट नहीं है तो। एक्सोस्केलेटल स्ट्रक्चर है जो एक दूसरे से ज्वाइन रहता है आर्टिकुलर मेम्ब्रेन के थ्रू, जिसको आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन बोलते हैं। अगेन अ NEET क्वेश्चन। ठीक, इसके बाद माउथ में लैब्रम होता है, upper lip, pair of mandible, सोचो मैंडिबल प्रेजेंट है कॉकरोच में, pair of maxilla and labium lower lip. अब जिसको नहीं पता ये मैक्सिला और मैंडिबल क्या होता है, जॉज होते हैं। क्या होते हैं? जॉज। हमारा भी जॉ है ना, जॉ बोन फील हो रही है, वही मैक्सिला और मैंडिबल जॉज होते हैं। किसके? कॉकरोच के। ईच थोरासिक सेगमेंट, अब थोरासिक सेगमेंट जो होता है उसमें वॉक करने के लिए लेग्स प्रेजेंट होते हैं एंड फोर विंग्स होते हैं जिसको टेगमिना बोलते हैं, and are opaque dark cover the hind wing. आगे के जो हैं, आगे के ये जो लेग्स हैं, फोर विंग्स हैं, ये फोर विंग्स पीछे वाले विंग्स को थोड़ा कवर करके रखते हैं। हाइंड विंग जो होगा वो ट्रांसपेरेंट होगा, मेम्ब्रेन का बना हुआ, और उड़ने में मदद करेगा। पीछे वाला जो विंग है वो उड़ने में मदद करेगा, तभी कॉकरोच उड़ भी जाते हैं कभी कभी। ठीक, अगर हम उसके स्ट्रक्चर देखेंगे तो अब्डोमेन में बोथ मेल्स एंड फीमेल्स को टेन सेगमेंट्स होते हैं। कितने? अब्डोमेन में टेन सेगमेंट्स। सेवेंथ सेगमेंट जो होता है, segment together with the eighth and ninth, seventh वाला, एट्थ वाला, नाइन्थ वाला स्टर्ना फॉर्म करता है। क्या फॉर्म करता है? स्टर्ना। ठीक, तो पहला वाला हमने देखा था अब्डोमेन, कहां पर? टेंथ सेक्शन पर, टेंथ वाला जो सेगमेंट है। उसके बाद सेवेंथ, एट्थ और नाइन्थ पर क्या प्रेजेंट है? स्टर्ना, जो क्या बनाएगा? जेनिटल पाउच बनाएगा।
ठीक, जिसके बाहर एंटीरियर वाले पार्ट पर, आगे वाले पार्ट पर फीमेल में गोनोपोर प्रेजेंट होगा और स्पर्मेथिकल पोर्स होंगे और कोलेटरल ग्लैंड्स होंगे। तीन चीजें, तीन नए नाम लिख लो अलग कलर से, female gonopore, spermatheca and collateral glands. इसके बाद अगर मैं मेल्स की बात करूं तो मेल्स जो है उनके जेनिटल पाउच में हाइंड, हाइंड साइड में, पीछे की साइड में जेनिटल पाउच प्रेजेंट है, एब्डोमेन में बाउंडेड डॉर्सली नाइन्थ और टेंथ सेगमेंट में, terga ventrally by the ninth sternum, ninth sternum के पास प्रेजेंट है। इसमें भी एट्थ नाइन्थ में प्रेजेंट था ना फीमेल में, मेल में भी एट्थ नाइन्थ टेंथ में प्रेजेंट है। एक इंपॉर्टेंट बात होती है कि मेल कॉकरोच के पास, मेल एंड फीमेल कॉकरोच को, मेल एंड फीमेल कॉकरोच को आप डिफरेंशिएटिंग फीचर क्या देखते हो, उनमें डिफरेंशिएटिंग फीचर क्या है? तो मेल में हमेशा से स्टाइल प्रेजेंट होता है, स्टाइल प्रेजेंट होता है। कहां पर प्रेजेंट होता है? ये एब्डोमिनल पार्ट है, है ना, इसके ऊपर तो थोरेसिक रहा होगा और उसके ऊपर इसका मुंह रहा होगा इस तरीके से ट्रायंगुलर शेप का। तो यहां पर स्टाइल, जैसे स्टाइल दो स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं जिसको हम कहते हैं स्टाइल, ठीक है। तो स्टाइल सिर्फ मेल में होता है, फीमेल में नहीं होता। क्लियर? डिफरेंशिएटिंग फीचर आप इसे लिख लीजिए। Done, okay. Now the next is male bear a pair of short thread like structure anal style. देखो ये रहा anal style, thread like structure, anal style. जो कॉकरोच है उसका फेस कैसा होता है? उसका फेस ट्रायंगुलर होता है, ठीक है, और फिर उसकी ये बॉडी होती है। बॉडी में ये वाला पोर्शन जो है वो कौन सा पोर्शन है? थोरेसिक। ये जो है ये क्या है? हेड। ये जो है ये क्या है? अब्डोमेन। यहां पर अब्डोमेन में यहां ये एनाल स्टाइल ये है, एनाल स्टाइल ये है, जो एक्सक्लूसिव फीचर है किसका? मेल्स का, फीमेल में नहीं मिलेगा, ठीक। बोथ सेक्सेस में टेंथ सेगमेंट जो है वहां पर pair of jointed filament structure है जिसको एनाल सर्काई बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एनाल सर्काई। ये NEET का है और ये NEET का है, ठीक। दोनों लिख लीजिए, दोनों चीजें।
Done, okay. Now the next is earthworm. Earthworm की बॉडी कैसी होती है? फ्लैट होती है, सौ से सौ से एक सौ बीस, डेढ़ सौ तक के सेगमेंट्स होते हैं, ठीक। बीच में हमको क्लाइटेलम मिल जाता है, बहुत important part. Inhibits the upper layer of moist soil and can be traced by their faecal deposit under worm casting. Actually में हम कैसे पहचानते हैं कि किसी एरिया में, किसी सॉइल में वर्म, अर्थवर्म प्रेजेंट है, उसके फीकल डिपॉजिट की वजह से, ठीक है। तो फीकल डिपॉजिट बड़ा इंपॉर्टेंट है अगर आपको अर्थवॉर्म को पहचानना है। मॉर्फोलॉजी देखें तो सिलेंड्रिकल बॉडी होती है जो सेगमेंट में डिवाइड होती है, जहां सेगमेंटेशन होता है उसको क्या कहते हैं? मेटामियर्स, ठीक। मेटामियर में मेटामियर्स होते हैं सेगमेंट्स, और सेगमेंट्स में सेगमेंट्स में रिपीटेशन ऑफ ऑर्गन होता है, repetition of organs, organs repeat होते हैं, ठीक। इसके बाद फर्स्ट बॉडी सेगमेंट जो है वो पेरिस्टोमियम है, पेरिस्टोमियम के पास माउथ प्रेजेंट है, ठीक। पहला सेगमेंट, सेगमेंट 14 से 16 जो है वो mature one are covered by a prominent dark band जिसको हम क्लाइटेलम कहते हैं। ये ये अगर आप इस अर्थवर्म की बॉडी देखोगे तो आपको बीच में एक डार्क बैंड दिखता है। देखो यहाँ पर ये वाला डार्क बैंड दिख रहा है, यहाँ पर ये वाला डार्क बड़ा सा बैंड दिख रहा है, वो है clitellum, that is clitellum. Clitellum present होता है। चार पेयर ऑफ स्पर्माथीकल अपर्चर, चार पेयर हैं स्पर्माथीकल अपर्चर के, यानी कि four pairs of spermathecal aperture जो वेंट्रोलेटरल साइड पे प्रेजेंट है। वेंट्रो मतलब नीचे की साइड, नीचे और थोड़ा साइड में, तो वेंट्रोलेटरल साइड प्रेजेंट है। लेटरल का मतलब होता है साइड, वेंट्रल मतलब आगे का हिस्सा और डोर्सल यानी पीछे का हिस्सा। जो हम देख रहे हैं अर्थवॉर्म में वो हमको डोर्सल हिस्सा दिख रहा है, नीचे वाले हिस्से में थोड़ा सा साइडवेज चले जाओ, लेटरली प्रेजेंट होता है spermathecal aperture slides sides of intersegmental grooves जो फाइव से नाइन सेगमेंट में प्रेजेंट होता है। अब uh, जब NEET का क्वेश्चन पूछेंगे तो ये वाला मार्क करो पहले, क्लाइटेलम वाला कौन से सेगमेंट में प्रेजेंट होता है, डार्क बैंड क्लाइटेलम। इसके बाद फिफ्थ से फिफ्थ से नाइन्थ सेगमेंट में प्रेजेंट होता है हमारे फोर पेयर ऑफ स्पर्माथीका, ये भी NEET के लिए इंपॉर्टेंट है। Pair of male genital pore कहाँ प्रेजेंट है? Pair of male genital pore या single female genital pore is present on ventrolateral side, fourteenth से एटीन्थ सेगमेंट, ये NEET के लिए इंपॉर्टेंट। ये सेगमेंट सेगमेंट वाली चीजें फटाफट लिखते चलो। Thus it is bisexual organism होता है, सबको पता है अर्थवर्म क्या होता है, बाइसेक्सुअल। लीच भी बाइसेक्सुअल होती है, यानी कि मेल और फीमेल पार्ट्स दोनों एक साथ एक एक ही ऑर्गेनिज्म की बॉडी में प्रेजेंट है। Write it down, written, okay. Frog की अगर हम बात करें तो फ्रॉग कैसा है, पोइकिलोथर्म होता है और उसके पास केमोफ्लैजिंग एबिलिटी होती है। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात होती है वो है that was called as nuptial pad.
नप्शियल पैड जिस पे बहुत क्वेश्चन पूछते हैं जब फ्रॉग की बात आती है, और वोकल कॉर्ड। मेंढक टरटराता है, है ना, तो वोकल कॉर्ड प्रेजेंट है। तो वोकल कॉर्ड फ्रॉग में सिर्फ मेल्स में प्रेजेंट होती है, फीमेल फ्रॉग में प्रेजेंट नहीं होती। NEET के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट बात है। इसी तरीके से हमने अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा था कॉकरोच में स्टाइल, एनाल स्टाइल सिर्फ मेल में प्रेजेंट होती है, फीमेल में प्रेजेंट नहीं होती। और एक होता है नप्शियल पैड। नप्शियल पैड क्या होता है, अगर आप फ्रॉग का ये लिम्ब देखोगे तो वहां पर आपको ऐसा दिखेगा, ऐसा लिम्ब दिखेगा, इसमें यहां पर थंब के साइड में एक ऐसा स्वोलन पोर्शन रहता है, swollen portion at the side of the thumb, it is called as nuptial pad. उसको क्या कहते हैं? नप्शियल पैड कहते हैं। ठीक है, one minute, this is nuptial pad. ठीक, नप्शियल पैड किस काम आता है? ये काम आता है to hold female frog during copulation. बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये दोनों फ्रॉग को लेकर, इसे इंपॉर्टेंट NEET मार्क करो, ये और ये, इसे NEET मार्क करो, NEET मार्क करो। एक्सेप्शनल चीजें हमेशा पूछी जाती हैं, कौन सा वाला डिफरेंशिएटिंग फीचर होता है मेल और फीमेल का, ये बहुत कॉमन आस्क्ड क्वेश्चन है। ड्यूरिंग <laughs> पीक समर्स, गर्मियां जब ज्यादा होती हैं और पीक विंटर होता है, उस समय ये शेल्टर ले लेते हैं बरों में, मतलब कि एक छेद में घुस जाएंगे मिट्टी के अंदर, एंड एस्टिवेशन हाइबरनेशन करते हैं और वहीं पर रहते हैं, हाइबरनेट करते हैं, सोते हैं वहीं पर, बाहर ही नहीं आते। मॉर्फोलॉजी देखोगे और स्किन पर जाओगे तो स्मूथ स्लिपरी अब्जॉर्ब वाटर, बड़ी सॉफ्ट सी स्किन है इनकी, पानी को अब्जॉर्ब कर लेती है। बॉडी कैसी होती है? डिवाइडेड रहती है हेड ट्रंक में, हेड और ट्रंक प्रेजेंट है। Exhibit sexual dimorphism, male frog can be distinguished by sound producing vocal sacs, अभी बताया था vocal cord, and copulatory pad, इसी कॉप्युलेटरी पैड को नप्शियल पैड भी बोलते हैं। दोनों में से किसी भी नाम से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो मैं अब ये जो यहाँ लिखा है ना डिस्टिंक्ट, कहाँ गया, डायमॉर्फिज्म, डायमॉर्फिज्म का मतलब है मेल और फीमेल फ्रॉग को अलग-अलग आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हो। अर्थवर्म की तरह नहीं है कि मेल और फीमेल स्ट्रक्चर एक ही में प्रेजेंट हो, यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट प्रेजेंट है। और जहां प्रेजेंट होगा तो कैसे पता चलेगा कौन सा मेल है कौन सा फीमेल है? तो अगर नप्शियल पैड हाथ पर उसके नप्शियल पैड मोटा सा एक प्रेजेंट है तो आपको समझ में आ जाएगा कि वो मेल है। और वोकल सैक्स दिखते हैं बड़े-बड़े, यहाँ पर आप उसको देखोगे फ्रॉग को तो यहाँ पर आपको बड़े-बड़े वोकल सैक्स दिखते हैं ऐसे गिरते हुए बैगी, ठीक है। तो that is the, uh, differentiating feature. Clear? Okay, अब हमने जितनी भी फ्रॉग को, अर्थवर्म को या फिर कॉकरोच को लेकर इंपॉर्टेंट बातें थी या इस चैप्टर को लेकर इंपॉर्टेंट बातें थी, उसको पढ़ लिया है, उसे कंप्लीट कर लिया है, that is been done. अब बारी है कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को सॉल्व करने की, as well as previous year पर जाने की। I will give you a moment, आप अपना पेन पेपर कॉपी लेके तैयार हो जाइए, उसके बाद हम चालू करेंगे question. Okay, so let's check the first question. First question is a tissue is, tissue actually में क्या होता है? फर्स्ट ऑप्शन देखिए, group of separate organ that are coordinated in their activities, organ लिखा है, ये ऑप्शन गलत। नेक्स्ट देखिए, group of similar cells that function together to perform an activity, group of cells को हम टिश्यू बनाते हैं। And then layer of cell surrounding an organ भी नहीं हो सकता, वो क्या होगा? कवरिंग या फिर लाइनिंग होगी। Own layer thick sheet of cell, no, it is not a thick sheet of cell, it is the group of similar cells, group of similar cells that function together. क्योंकि जो टिश्यू होता है वो क्या होता है, उसके, अ, फंक्शंस, फंक्शंस और ओरिजिन, फंक्शंस और ओरिजिन जो है वो सेम होते हैं, ठीक है, इसीलिए हमारा सही ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन बी, बाकी सारे गलत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, next question is simple tissue is defined as, simple tissue में क्या होता है? एक लेयर होगी, एक जैसे सिंपल सेल्स होंगे, ऐसा नहीं है कि बहुत सारे लेयर होंगे सेल्स के या डिफरेंट डिफरेंट टाइप के सेल होंगे, एक टाइप का सेल होगा। सो देखिए ऑप्शन में क्या है, group of similar cell which are common in origin, then different types of cells performing same function, different types of cell performing same function, simple tissue नहीं बनाएगा। Different types of cell performing different function भी नहीं, organised group of cells performing many functions नहीं। सही ऑप्शन हमारा क्या होगा कि एक ऐसा ग्रुप का सेल्स है जहां पर एक जैसे सेल्स हैं और जो एक जैसी जगह से बन के आए हैं तो वो सिंपल टिश्यू बना लेगा। Option A is the correct answer. Next question देखिए, epithelial tissue serve as, epithelium बाहर की तरफ प्रेजेंट होती है, it is present on the outer part, ठीक है, आउटर में प्रेजेंट होती है तो कवरिंग बनाती है, क्या बनाती है? कवरिंग इज फॉर्म्ड, ठीक। ऑप्शंस देखिए, protective covering, yes, then reproductive structure नहीं बनते, कॉर्पिसल्स यानी कि सेल्स होता है वो भी नहीं बनते, नर्व सेल भी नहीं बनते, जो बनेगा वो है क्या? प्रोटेक्टिव कवरिंग बनाता है। Option A is the correct answer, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है epithelial tissue arise from, epithelial tissue कहां से बन के आता है? मैंने आपको बताया था epithelial tissue arise from ectoderm, ectodermal in origin, Ectodermal in origin, ectoderm से निकल के आया होता है। ऑप्शंस देखो, ectoderm, endoderm, mesoderm, all of these नहीं, एक्टोडर्मल ओरिजिन होता है। क्लियर? क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। Next question is brush border epithelium कहां पर मिलती है? Brush border epithelium fallopian tube में नहीं, स्मॉल इंटेस्टाइन में नहीं, स्टमक में नहीं, ब्रश बॉर्डर मिलता है ट्रेकिया में। ट्रेकिया रेस्पिरेटरी सिस्टम का part, brush border epithelium present है। और एक और एपिथेलियम है ट्रांजिशनल एपिथेलियम, कहां पे प्रेजेंट है? यूरिनरी ब्लैडर में। वो जो स्ट्रेचिंग होती है जब यूरिनरी ब्लैडर भर जाता है, that is because of transitional epithelium. दो बहुत इंपॉर्टेंट बातें, ब्रश बॉर्डर एपिथेलियम और ट्रांजिशनल एपिथेलियम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, vagina, oesophagus, vagina, oesophagus, urethra contain which type of tissue? कौन से टाइप का टिश्यू प्रेजेंट है? तो इनमें प्रेजेंट होता है स्ट्रैटिफाइड, यानी कि बहुत सारी सारी layers of cell, stratified squamous, यानी जहां सेक्रेटरी सेल्स होंगे कुछ सेक्रीशन करेंगे, स्क्वैमस एपिथेलियम। ठीक, तो ऐसा क्यों? स्ट्रैटिफाइड बहुत सारी लेयर में, स्क्वैमस यानी कि बड़े सेल्स है तो वो सेक्रीशन करेंगे कुछ ना कुछ। वजाइना में भी सेक्रीशन हो रहा है, ईसोफेगस में भी फ्रिक्शन के लिए सेक्रीशन हो रहा है, यूरेथ्रा में भी हो रहा है। फर्स्ट ऑप्शन देखिए, स्ट्रैटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियम सही है, सिंपल स्क्वैमस नहीं होती, सीलिएटेड नहीं होती, कॉलमनार नहीं होती। So right answer is option A, stratified squamous epithelium. Clear? Next question देखिए, next question says transitional epithelium lines the, transitional epithelium किसकी लाइनिंग बनाता है? अभी बताया था यूरिनरी ब्लैडर की, एपिग्लॉटिस नहीं, स्किन नहीं, यूरिनरी ब्लैडर, फेलोपियन ट्यूब नहीं। Right option will be option C. Clear? Okay, now now we'll move on to the previous year questions for this chapter. जो क्वेश्चन पहले आ चुके हैं उनकी प्रैक्टिस अब हम स्टार्ट करेंगे। तो अपना पेन पेपर कॉपी लेके तैयार हो जाइए और फर्स्ट क्वेश्चन देखिए। First question says transparent lens in human eye is held in its place by. जो ट्रांसपेरेंट लेंस होता है ह्यूमन आई में उसको अपनी जगह पर पकड़ के कौन रखता है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। ये क्वेश्चन कब पूछा गया था? 2018 में पहली बार पूछा गया था। ठीक, कहां पूछा था? 2018 में पूछा था कि ट्रांजी ट्रांसपेरेंट लेंस जो होता है वो ह्यूमन आई में किस जगह प्रेजेंट होता है, कहां पर प्रेजेंट होता है? Smooth muscle attach to the iris नहीं, ligament attach to the iris, जहां लिगामेंट आयरिस के साथ अटैच हो रहा है क्या वहां प्रेजेंट है? नहीं। Ligament attach to ciliary body, ciliary body के पास ही ट्रांसपेरेंट लेंस प्रेजेंट होता है। Smooth muscle attach to the ciliary body, ये ligament attached, ligament attach to ciliary body, और ये वाला क्या है? Smooth muscle attach to ciliary body. So this is not going to be the answer. Ligament वाला हमारा सही आंसर है, option C is the correct answer. Clear? Okay, now next question देखिए।
Smooth muscles are, smooth muscles कौन सी कौन सी कौन सी कौन सी होती हैं? क्या involuntary, fusiform, non striated, voluntary smooth muscles नहीं होती हैं, इनवॉलेंट्री सिलेंड्रिकल स्ट्राइटेड, सिलेंड्रिकल नहीं होती हैं, वॉलेंट्री स्पिंडल शेप्ड यूनिन्यूक्लिएट भी नहीं होती हैं। सही ऑप्शन क्या होगा? Option A, involuntary fusiform non striated होती हैं। ये क्वेश्चन 2016 में पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। Next question is which of the following feature is used to identify male cockroach from a female cockroach? ये मैंने आपको बोला था पूछा जाता है, स्टाइल वाला क्वेश्चन NEET में 2018 में पूछा गया था। देखिए, fore wing with darker tegmina नहीं, presence of caudal style, yes it is the presence of caudal style, presence of boat shaped sternum on the ninth abdominal segment and presence of anal cerci नहीं होता। So correct option will be option B. Option B will be the correct answer. Clear? Anal style यहां पर, सॉरी एनाल स्टाइल स्टाइल बोल रही हूं मैं, कॉडल स्टाइल भी बोलते हैं, एनाल स्टाइल भी बोलते हैं। एनाल सर्काई अलग चीज होती है, ठीक है। तो कॉडल स्टाइल जो होती है वो क्या करती है, मेल को फीमेल फ्रॉग से डिफरेंशिएट करती है, ठीक है। डन, लिख लीजिए इसको, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, in male cockroach sperms are stored in which part of the reproductive system? तो स्पर्म्स जो हैं वो मेल कॉकरोच में स्टोर होते हैं सेमिनल वेसिकल में, सेमिनल वेसिकल में। ये क्वेश्चन 16 में पूछा गया था। ऑप्शंस देखिए, seminal vesicle, mushroom gland, testis नहीं, वास डिफरेंस नहीं। So right option will be seminal vesicle. Clear? Next question देखिए, next question is what external changes are visible after last molt of cockroach nymph? क्या क्या फीचर्स दिखने लगते हैं लास्ट में जब कॉकरोच निम्फ बन जाता है उसके बाद? तो वहां पर हमें फीचर्स जो दिखते हैं वो है फोर विंग्स, वो है fore wings, fore wings and hind wings. Fore wings और हाइंड विंग्स दिखते हैं। ऑप्शंस देखिए, एनाल सर्काई डेवलप हो जाती है, नहीं, फोर विंग्स और हाइंड विंग्स डेवलप होते हैं, यस यस, फोर विंग्स और हाइंड विंग्स डेवलप होते हैं, लेबियम डेवलप नहीं होता, मैंडिबल डेवलप नहीं होता। तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? Option B, right? Clear? ये क्वेश्चन 2013 में पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, next question is which one of the following feature is not present in Periplaneta Periplaneta americana, यानी कि कॉकरोच की बात हो रही है, कौन सा वाला फीचर प्रेजेंट नहीं है? Intermediate and radial cleavage during embryonal development, intermediate और रेडियल क्लीवेज यानी कि डिवीजन जो होता है जब डेवलपमेंट हो रहा होता है जाइगोट बनने से लेकर एम्ब्रियो बनने तक, उसकी बात हो रही है। तो क्या ये फीचर प्रेजेंट नहीं है? हाँ, ये फीचर प्रेजेंट नहीं है, तो ये सही ऑप्शन है। नेक्स्ट देखिए, exoskeleton composed of N acetyl glucosamine नहीं, मेटामेरिकली सेगमेंटेड बॉडी नहीं होती, शिजोसिलोम एज बॉडी कैविटी नहीं होता। राइट ऑप्शन क्या होगा हमारा? Option A.
क्लियर? ये क्वेश्चन 2016 में पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following is, uh, correctly describes the location of body parts in earthworm Pheretima? कौन सा वाला सही लोकेशन बता रहा है? Two pair of accessory gland in 16 to 18 segment, accessory gland 16 18 segment में नहीं होते। Four pair of spermatheca in fourth and seventh segment, वो भी नहीं होते। One pair of ovaries attached at intersegmental septum, fourteen और 15 पे क्या ओवरी अटैच होती है? नहीं। Two pair of testes in 10th and 11th segment, yes, so two pair of testes is present in the, uh, 10th and 11th segment, और यहां पर ऑप्शन डी हमारा करेक्ट आंसर है। क्लियर? ये क्वेश्चन 2009 में पूछा गया था। Now here we are done with the most important question, with the previous year question for our today's session. Hopefully आप बहुत अच्छे से याद कर रहे होंगे जो इंपॉर्टेंट चीजें जहां जहां मैंने नीटली क्लिक कर बताई हैं उनको नहीं कर रहे हैं, वापस से कुछ छूट गया है तो वापस से रिवाइंड करके देख लीजिएगा। मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट सेशन में। आप इन सारे सेशंस को कहां पर अच्छे से देख सकते हैं? हमारे ऑफिशियल वेबसाइट www.magnetbrains.com टाइप करिए, ऑफिशियल पेज ओपन होगा। ऑफिशियल पेज पे एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज का ऑप्शन है जहां पर आपको NEET पे क्लिक करना है। जैसे ही आप NEET पे क्लिक करेंगे तो वहां आपको मिल जाएगा NEET UG, ठीक। इस पर जाकर वॉच नाउ कीजिए। जैसे ही आप इस पे वॉच नाउ में क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक ऐसा पेज ओपन होगा डिस्क्रिप्शन वाला, वहां पर आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे सीक्वेंस में। आप जो भी वीडियो देखना चाहते हैं वो देख सकते हैं, प्ले करिए, इस तरीके से वीडियो आपके सामने प्ले हो जाएगा। अगर सारी चीज समझ में आ गई, पसंद आ गया है तो लाइक जरूर कर देना, सब्सक्राइब जरूर कर लेना। कोई भी exam related important information miss नहीं होनी चाहिए इसीलिए, और शेयर करना सारे फ्रेंड सिबलिंग्स के साथ। Magnet Brains पर ये जो crash course है ये आपको 100% फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है आपके NEET एग्जाम के लिए। पढ़ते रहिए, जोश के साथ पढ़िए। बहुत लास्ट में हमारे पास बहुत अब कम टाइम बच रहा है, पूरा टाइम अपनी पढ़ाई में यूटिलाइज करिए, सेल्फिश हो जाइए। मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए thank you so much, take care and keep studying.